कि अज़िए के बाद हम आपी खिद्मक में दोबारा हाजर हैं जो कॉलर्स हमें कॉल कर रहे थे वह में कॉल कर सकते हैं तो आज हम बात करें मीडिया के किरदार पर जैसा के पिछले काफी दून से लेकिन ऐसा बलके थाली भाई कि पहली दफ़ा मैंने खबर सुनी जाहरा है लोकल मीडिया पर पाकिस्तान के तो उसके इतना इसमें जोश खरोश नहीं तरह एक सादर खबर आई और उसके बाद वो ऐसा लग रहा था किसी घर के सामने कुछ चंद अफराद खानदान देख होता है अगर इसी तवाम चीज़ों का पॉजिटिव इस्तेमाल करना शुरू कर दिया जाए तो पूरी दुनिया में सच और हक का बोलबाला हो जाएगा अब वास पहुच जाएगी लोगों तक देखें लोग पूरी दुनिया में मुक्तलिफ के मुक्तलिफ तरीखों से इ है साल का शिकार है पहले एक लफस इस्तेला इस्तेमाल की जाती थी लगान पर आने जबाने लगान एक उसमें क्या होता था कि जी मुशक्कत कराते थे और उसके बदले में सिब खाना देते थे अब उसका तरीखा चेंज हो गया टैक्स हा गया यह लगानी है जदीद दौर की लगाने है तो इसके ओपर भी बारहाल बात करते हैं को यह को शामिय करेंगे असलाम अलेकूं रहमत अल्लाह वाले उस्तेलाम अनीज हैदर साथ नियू यॉयॉक से खुशाम दीद वालेकूं सलाम फरमाईए है अब आद आपने टापिक इतना खुसर रख़ए है कि इस अच्छा देखें मैं पहले शुरू से बात शुरू करता हूं पहले यह था कि हमाई पाकिस्तान में एक टीवी स्टेशन था और उसकी को हम दिस सुनते थे और उन्हीं जो ख़बरें होती इसके पे यकीन हो जादा था बद जो वाज सही है अब इतने चैनल्स खुल गए हैं कि जिसकी निमिटी नहीं खादम होती और मुक्तली ख़बरें मुक्तली जगाते आद नहीं है यह एक पॉजिटिव है भी है और इसमें पॉजिटिव पॉजिटिव यह है कि हम लोग को ख़बरें जो हैं वो हाकिकत पसंदाना नहीं जात इसमें लेकिन वह हमें किसी दरिये से ख़मने से मानुपजिटिव होती है थी है और दूसी एक आहम चीज़ वह है कि बहुत सी ऐसी चीजें जो पहले ठुपी भी होती थी वह अब जाहिर होना शिरू हो गए है फसके हमारे मार्शले में जो फराबिया थी पहले हमें नहीं पता थी इसको कि एक ही मीडिया था एक ही रेडियो प्रेडियो स्टेशन और बहुत से बहुत यह वक्राइब शिरू हो गया था लेकिन वह बाते हमें नहीं महलुम होते थी और वोड आफसा था अधा मुझा दम जाते ही लेकिन अब इतनी आ गही है कि यह पॉजिटिव है कि उसके हमें मालुमात में बेजावा होता है और बहुत सी चीज़े हमें पता भी चलना शुरू जाती हैं और जहां दम नगेटिव का सवाल है नगेटिव का यह है कि बास ऐसे प्रोग्राम सोते हैं मुझा लिए जगाते में आप मियां के तो है सवाल नहीं पादा बास करने तो उससे असार जहें बजार इसके के पौल अच्छे लेना चाहिए लोगों को उसके अखलागी मैं जो है वो कर जाता है अमूमां हर जह जह की बाती ही कर रहा हूं लेकिन यह होता है लेकिन बजाहे जोर तर ये मीडिया का बहुत अहीं करदा हो जाए कि उसको अच्छी त कोई चीज या ऐसी खबरे होने चाहिए जो के पॉजिटिव ली असरां दाथ हो और यगिना अब जो से मैंने पहले भी कहा इस पे बहुत मानुमात में इस दाफा होता है और बहुत हम पो आगा ये भी मेंट चाहिए बिल्कुल मैं शुकुर गुजाना आपका शुक्रिया ब बसी दिखाए जाता था कि सुर्भा बाद में नहीं और नहीं आपका खूल दिया जाता है ये जहाज के से किसी खरता था और किसी को चुख़रता वा ये नहीं होताथ ये ऑ्लकूर वजसानि कृ dive i جूए है और आइको रही कृते उन्कृतिया असले कि चल्थरों कर बनाया है। वो अपने आस पास की ही उसको सुनसे बाख़वर रहना चाहता है। अब ये कि उसके बार चवारेति रहना है ये स्पिटुबेंट करता है कि उसका हल्का कितना बड़ा है जिसके अदर वा मूव को टा है या जिस आवरेत रहा सकता है वो एक भला मया भाहा ओंकि रहन हो है लेजोंक जाने हैं? लेकिन फिर उसके बाद जब वो मीस अब कम्यूकरिशन बढ़े गाड़ी ये पैता हुई बैस गाड़ी ये बनी ये कुछ और बनी और लोगों ने सफर करना शुरू किया तो दूसी जगों की भी हालात मालम होने हुए शुरू हुए लेकिन ये सब बातने जबानी थी जब काहस पैस बना पैसी मर्जबा तो फिर उसके बात ये चीज़ हुई कि वो एक काहस है वो बहुत जगा जा सकता था और वहां बहुत लोगों को बैक वक्त इस तरह दे सकता था तिक क्या हो रहा है उसमें अच्छी बाते भी होती थी बड़ी बाते भी होती थी बात लोग जो थे वो अपने सेलंगारी से क्राम लेते हुए उसमें जखा खुटपूर करने के लिए उड़ी सीज़ी बाते भी लिगिया करते थे मैं आपकर अकबर अलाबादी का एक टम्स का एक शेर तो उसमें खब्रदी के भी खबर हुआ करती थी और लोग जो थे वो अंग्रेज़ों का अफ़बार था निसके अपने साथ निरूदर पर भृट्प इसके बात निजारी किया गया था गौर्मन्ट की तरसे तो उसमें उसने एक तंस किया था कि वो घर से खताया है कल हो गया चिहलम उनका कोई साथ तेजी बिमार थे जिनके खबर पहले आई थी घर से खताया है कल हो गया चिहलम उनका पानियर कहता है बिमार का हाल अच्छा है तो इस किसम की बाते भी होती थी लेकिन पर उसके बार जर्समेधारी है और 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 ने करने लगे और उनके अपकांसमेधारीय भी बढ़ए carries PRAW आल सबताने ही। पर उसके बाद दोर आगी है एलेक्ट्रानिक का अख़ारं के बाद तो एलेक्ट्रानिक जो मीडिया है वो बहुत दूर तक पहुँचा और उसने जो तब्दीरी पैदा की लोगों के अंदर और उनको जो ख़बने पहुंचा हैं वो बहुत बड़ी चीज थी और उसमें भी तरखियां होती जा रही है पहले सरफ एक TV होकर हुआ करता था तालर रेडियो हुआ करता था अब वो सिर्फ होता था और पर प्राइव deixarने लगी रेडियो गी तब्र पर टीवी आया वह फिले गरुर्मेंट का होता था पर उसके बाद भी टी वी 지원 सानूने हो दूसे लूक जिसको वालिब ने भी कहा है कि आमद बहार की है रिबलबुल है नवमा संच अड़ी सी एक खबर है जबानी तयूड की तो वो अड़ी सी खबर ने हुआ का चेजिए अब यह है कि आपको अपने घर बैठे मुक्तलिफ किसम के खबरे मिल जाती है और इसमें मीडिया क्या दावे कर लेते हैं जिक दूरस नहीं होते हैं यह गुम्राहिक पैदा करते हैं लेकिन यह कि बिलमूम मीडिया जो है वो इंसान को बाख़बर रख रहा है और जैसे कि कल के वाकर कि आपने बात बताई उससे हम यह भी होता है कि हम लोगों की तक्लीफ में भी चरीक होते है हम यह भी जानते हैं कि हमारें क्या खराबिया हैं हम यह भी जानते हैं कि हम क्या का कुछ कर सकते हैं तो मीडिया बहुत कुछ कर सकता है अखला के फजल के हम से बावजूद इसके के सब मीडियम हैं वो एक जैसे नहीं है लेकिन उसके बावजूद हमारे हाँ इनकी बहुत हो रही है, खबरें की बहुत ताथ हो रही है, हम अब ज्यादा से ज्यादा वाकफ हो रहे हैं, नहीं सिर्फ फिय अपने मुल्क के लिए, बाहर के मुल्क के लिए हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए, ख़दा आफ़े बहुत अच्छी बात की, नखपी साथ ने तमाम जो है व बात कर रहे थे, तो देखें एक खबर होती है, उस खबर के अंदर एक खबर होती है, कि असल खबर क्या है, फिर सब मीडिया हाॉसेज और अगर बड़ी खबर है इंटरनेशनल लेविल की, तो इंटरनेशनल इसके ओपर, के मियारात के ओपर, मुक्तलिफ मुल्क उसको और अपने महफदायत में उसका ररंग देते हैं, हलांके खबर कुछ और होती है, और खबर दी कुछ और जा रही होती है, ये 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 बी एक इसके अदर नहीं है, ये प्रॉपिगंड़ा हो बिलकुल, एक कॉल को शामिल करेंगे, असलाम अलेकुम और रहमत करणारे अपने दागरों लेने वारे कैसे हैं, ये उनकी अपनी अपनी मर्दी है, बात ही है कि हम मुस्मानों को अपने नभी की सीरित के अपर जाना चाहिए, अपने नभी की सीरित जब असल हो गई, तो ये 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 जाना तो कुछ फाइदा नहीं इन दोनों को जान लिया तो दुनिया को जानने की जरूरते नहीं है आपने महपत के जिरिये से इन लोगों के पिछे लग जाओ क्योंकि महपत जो है यह बहुत बड़ी पाव रखती है और महपत नभी को और अधर तरी लिए असलाम को घार प को ये अपना करणार अजी करना जाईए एक भी मुसलमान अपने नभी को चाने वाला हो जाए तो काफी है पूरी दुम्या में तो मैं इसे के साथ दौा है सब को कि हम लोग अपने आपको साफ करें और अपने अंदर अपने नभी को देखें और अपने अंदर अपने अधरत अलियल असलाम को देखें बात ये है कि अपना अंदर साफ नहीं है तो ये दोनी चीज़े देखने से बहुत दिश्वार है बिडिया का करदार आप लोगों को देखकर दिल खुश होता है और मैं दौा करता हूँ आप लोगों के जिरीए से लोगों को कुछ अच्छी बाते मिलने को सुनने को मिलती है और उसको अपनाने के लिए ये तो आदमी का अपना करदार चाहिए पर मैं सुक्रिया अदा करता हूँ और सथादें को अद्ब के साथ स्वाम पेश करता हूँ आप जीज़े जहां पर मीडिया के करदार बात हो रही है अब मीडिया की वजह से आया हो जाती है जो बैटल फिल्ड होती है उसके अंदर घंसान की जंग की जो वीडियो आती हो कहां से आती है हम बहुत आराम के साथ स्क्रीन पेट कर वो तमाम मनाजिर व तवाम चीज़े देख लेते हैं वगर हम अगर ज़रा सा गहराई में जाए थोड़ा सा गहर करें तो हम देखेंगे कोई ने कोई अपनी शदीद जान पर खेल कर दी तमाम चीज़ें लेकर आरा है आराम के स्क्रीन पर आजाती है जो रिपोर्टर अंदर होता है जो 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 किसी भी लम्हे मौतियों में जा सकता है अगर वो अपना पेशावराना जो है वो अमूर अंजाम दे रहा होता है तमाम चीज़ें हमें इसको एप्रेशेट भी करना चाहिए कॉलर को शामिल अज़ें पर पर वे दिवारा आपके इलम में जाफा फरमाए से अलामा साब को से तुसलामती दे और जिसले हमारे बाई बाई अला पाक उनको भी से तुसलामती दे माशाआलला बहुत अच्छा टापक चुना है मौसी भाई आज आपने मैं ये बात करूंगा कि मीडिया करके दार मैं समता हूं कि जिस मीडिया के उपर आप सुबों सुबों उठें अगर तो आपको गाने बजाने और नाच और फाशा बातें मिलें वो मीडिया कितना कुछ सचा हो सकता है पहली बात पाकिस्तान में जितने भी मीडिया चला जा रहा है या तक्रीबन तक्रीबन दुनिया के जितने भी वो सुबह के प्रोगाम लगते है मैं कोई मुसी भाई कोई अपने चैनल की कोई तारीफ नहीं कर रहा है लेकर आपको अकल और शार के साथ देखना पड़ेगा कि कौन सा चैनल आपको क्या देता है अगर आपको दर्स मुहमद और आल मुहमद मिलता है अगर दुनिया से महबत करने प्यार करने खलूस करने की बाते मिलती है तो वो चैनल अच्छा है, मैं कोई अपने चैनल की तारीफ नहीं कर रहा लेकर अगर आप पाकस्तान के जितने भी चैनल है आप अगर सुगो सुगो उठें तो वहां पोगाम देखें, आप अपनी बेहन के साथ बैट के पोगाम नहीं दे सकते हैं, मैं दावे के साथ कहता तो आप ये चैनल देख सकते हैं, अगर किसी के साथ कोई और दावा है कि वो चैनल देखें, वो नहीं देख सकते हैं, मौसी भाई तो यही बात है कि जब आपने दुरुस्ट फर्माया है कि छोटी बात को बड़ा करके बताया जा रहा है, प्रप्रोगंडे किये जा रहे हैं, कुछ चेनल ऐसे हैं जो इंडिया के खिलाफ प्रप्रोगंडे करते हैं, कुछ इंडिया के चेनल हैं जो पाक्सान के खिलाफ प् अच्छाई मिले, जल्म के खलाफ बात करने की हम्मत बड़े, वो आप देखें तो अल्लाओ आपका साथ भी देगा, मुहम्मद और आलि मुहम्मद के सद्के में हमें, हक बात पर अमल करने की हम्मत अधा फरमाए, एक बात पाकिस्तान के चेनलोगी में बात आप से करू होगे कभी किसी मिडिया उन उनकी खबर चलाई ए रहा है है या कुछ कहा के वहा है उनके मतालबाब क्या है वो क्यों बैटे हुए है इतने हर्से से मिलम बढू आप चाहिए थे तो यही बट हुट हुट की कश दो देता है शैतानों की खबरे दो देता है, मुख्तलिफ किसम के वो चलाता है आपने चैनलों के अपर, लेकर अगर कोई हाथ का बात कहे तो पता नहीं उसको चुप जाती है, दवाओं में याद रखेगा, खुड़ा आफिर जाए, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, खुदा आ मीडिया जो है, वो जमाना जो एक चला गया, जाहर है गैप आ चुका हुआ है, बहुत जैनरेशन गैप एक पूरा बीच में आता है, तो जब हम बच्चे थे तो किस तरह से मीडिया कटा था है, उसकत का मीडिया क्या था, अब कैसा है, और आइदा आने वाले दस सालों के जो है, आछाए मिडिया के अलुछी डा फैसर जान होटाहर है, और जाहर है जन्या थे कि मीडिया की जहां पी पौजिटिव रॉल बढहे है – उसको काफी तेदी के साथ जो भूआ, यही हैं हम हुआ तो बात करें हैं, अ अ अपने पाकिसान के मीडिया के, आप मगर्मी क्वे इस Kin पूरी केंपन एक लाइन होता है उसको जो उन्हें राए आमा जिस तरह से हमवार करनी होती है इस तरह हमें किसी के हाथ बनेमें में नहीं है। आपको भी पूरा मौका है। आपको भी हमारी वी नश्रियात एक सो साथ मुलकों में जा रहे है। हमारा जो हक और सजबात कहने वाला मीडिया है कोई वो भी बहुत अच्छी खासी तादात में देखें बात ही होती है कि एक खुलूस के साथ सचाई के साथ आप मत देखें कि आपके मद्दे मुकाबल बहुत बड़े बड़े मीडिया हाउसेस हैं इसको नहीं देखें हक की आवाज हमेशा गालिब आजाती है देखें यहां पर बाज मुक्तलिफ मुमालिक में बाज टेलिविजन को बंड क्यों क्या गया बैंड क्यों क्या गया उसकी वज़ा है अगर उनकी आवाज स्ट्रॉंग नहीं थी और आपके पास बड़े बड़े मेडिया हाॉसेस हैं तो आप चले देते हैं सही मसहल lava यही होता है कि जहां पर देखते हैं बाज जगहंपर मजबूर होते बाज जगहंगर नहीं होते तो बंद कर देते हैं मेडिया का दोर है, मेडिया अपना काम करेगा, इस मेडिया से चीजें जो है वो कटके सोशल मेडिया पर जाती है, वहाँ से पॉप अप होती है, लोग उसमें अपने कलिप्स डालते हैं, लोग उसके अंदर हकायक दिखाते हैं, कोई 24 घंटे कोई 2000 टीवी चैनल नहीं देख सकता, लोग क्या करते हैं, जो एक्टिविस्ट होते हैं, वो उसमें से क्लिपिंग करके आगे फावर्ट करते हैं, कि ये देखो हक की बात कर रहा है, कोई ये देखो सच बात कर रहा है, ये इसका ये असल चेहरा ये है, तो ये सारी चीजें, ये मीडिया का दोर है, इसको म मेरे बैंच फर्माई है Yeah, well, allah का शूखरॉ है बिल्क तिक ठाक आप ठीक है सवब जी ब्लव को शूखरॉ है बिलकु तो अब कॉल सब्शित में आपके अलाके भे सुर。 बारिष नहीं हो रहे हैं अभी यह हमारे हैं बहुत हो रही है मेरा खैला हमसे थोड़ी सी जो हो दार ले ले लें बारिष हैं यह बात प्रश बर्स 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 बर्साइगा आपके अलाके में जाफिर साथ इसलाम की शाहदत पर हम मंडे को करेंगे इंशालला पूरा शाहदत के उपर और तमाम चीज़ों पर तफसील ही यह वह इसलाला गुफ्तगू होगी बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्रम में शामिल होई आप अब क्या हुआ है अब क्या हुआ है अब क्या हुआ अब वही लोग अपने अपने टीवी खोल के बैठें रहें और इस्तमाल भी टीवी को ही कर रहे हैं उन से पूछोगे कल जब यह हराम था इसके ओपर डंडे मार रहे थे मुक्तलिव जगह उपर मैं तो देखें आप जो मुए जगह पता है मैं उनका शीकर कर सकता हुआ है कि रीगल चौक है वहाँ पर जो है वो किराची की सबसे बड़ी एलेक्ट्रोनिक मार्केट है वहा रोज हंगामा होता था टीवी सैट्स अटा के पैक देते हैं हाँ ये मजभी तन्जीम हो गए दैशन कर अब जब इनको पता लगा के नहीं हम इसके जरीव से ही हम अपना काम कर सकते हैं तो वह एक दम और नाइट हलाल हराम से हलाल हो गया और अब पूरे पूरे चैनल खोल गए वो खुद लोग उसके ओपर पै अब जब आदे अब लगाइब कर आए इसके अब बहुत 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 वाले कम आदे जञा बढद रखे आप लोंको मेरे भाइब आप लोगा में अधिवाद कराओं जनाब आजिए खुशाम दिए परगाम देखता हूं दिल से दुआया निकलते हैं जज आर रह्मान रहीम नरे तक्बीर अल्लाहु अक्बर नरे रिसालत या रसूलाह नरे हैदरी या अली नरे खैबरी या अली नरे सब्दरी या अली धंदम अली अली हर दमध अली एवाद करी विल तांद यजीदियत मुर्दाबाद हिदायट पीवी आपकी टीम जिंदाबआ हुश रहे आबाद रहे या लिम मधत माजयत मुषस भी खुदा खाफेज, शुक्रिया बास दफ़ा बास जगहों से हक की आवाज बलंद हो जाती है क्योंगे देखें उसके अंदर मुक्तलिफ लोग काम करने वाले होते हैं उसमें अच्छे बुरे पेड़ और जो है वो अपनी शुबे के साथ, अपने पेशे के साथ मुखलिस भी लोग होते हैं जरूरी नहीं है, आप देखें बास दफ़ा ऐसी जगह से बात निकल के सामने आती है कि जहां से आप सोचे के मुम्किन नहीं है, किसी और मुलक का दुश्मन, मुलक का स्टेट, टेलिवीजन हैं बास दफ़ा वो उसमें से ये बात कर देते हैं तो वो क्या होता है? वो बास खुसान बास खुसी प्रोग्राम, बास मुखतलिफ लोगों के जिम्मदारियां होते हैं, उनके हैंड़ोर्स होते हैं बड़े बड़े प्रोग्राम नशिर क्यों करवाया, क्यों आपने ये बना के दिया, क्या किया तो ये तमाम चीज़ें ये रुकेगा नहीं, हक हर जिगा से बलंद होता रहेगा, लाग छुपाएं कल जो लोग इराख पर हमला करने के लिए बड़ी बड़ी नियूस कैमपेंज चला रहे थे, आज खुद बैठके कहते हैं, वहीं से जी घलती हो गई, और हमने खलत हमला किया, महाँ तो कुछ नहीं था, और हम माफी मांगते हूं, दस लाग लोग मारके, फिर वो माफी के वहां से वो इस्तिमाल करते हैं, गो कि ये भी एक उसके उपर मट्टी डालना है, मगर इसके अंदर एक चीज तो जाहर हो रही है, कल आप क्यों लगे वे थे, और जोसी बात है कि आपकी, वो तो जाहर है जो नुकसान, जाहर उसका नहीं दा किया जा सकता, उसका नहीं हो स चला और आइंदा इसका मतलब है क्योंकि ये लोग बाद आने वाले नहीं हैं, तो आइंदा होने वाली ऐसी जुलों जुल्मों से तंपे अटलिस्ट लोगों का व्यू तो क्लियर होगा ना, अब इनका नेक्स्ट जो हर्वा है, वो अब हमले के उसमें वो नहीं रही, तो दौलत इसलामिया, हकुमत इसलामी इसको सो कॉल्ड भी कभी कह देते हैं, मगर आप हकुमत इसलामी इसको कह क्यों रहे हैं, जो के मुसल्मानों का खुन बाह रही है, तो भाई ये कैसी मुसल्मान दौलत इसलामिया हैं, जिसने आज तक जो है वो किसी शराफ खाने पर हमल इसको दौलत इसलामिया आप क्यों कह रहा है ये एंटी इसलाम मुहमेंट है मगर वो बड़ी खुबजूरती के साथ इसको जाहर है उनको भी अपना वफाद है इसे वो और अब ये पिक्चर जो मुस्लमानों की वो गलत तरीके से पेश करते हैं नाजरीन फिलहाल जाएंगे हमें चोटे से वकफे पर वकफे के बाद आप से दुबारा गुफ्तगू करेंगे आप अपनी कॉल्स जो है वो शामिल कर सकेंगे लेते हैं चोटा सा ब्रेक